हर्याना के मुख्य मंत्री मनोहर लान ने शनिवार को मदुबंस्तित हर्याना शशस्त्र पूलिस के वच्छरे स्टेडियम में आयोजित दिक्षान समारों में शिर्कत की इस दोरान मुख्य मंत्री ने सोलवे बैच के 400 महिला एवं पुरुष उपनिरिक्षरों को उनके पशिक्षन पूरा होने पर वधाई और शुपकाम नाये दी मुख्य मंत्री ने कहा कि आज के बाद वे अपनी डूटी के प्रती पहला कदम रखेंगे उन्होंने कहा कि आज के बाद सभी को एचपी यानी हर्याना पूलिस नहीं बलकी एचपी हर्याना परदेश मान कर पूरे परदेश की इमानदारी वक करमठता से सेवा करनी होगी मुख्य मंत्री ने परेड कंडिक्षन लिया और जवानों को सलामी सविकार की मुख्य मंत्री ने कहा कि नोजवानों ने अपना करियर बनाने के लिए पूलिस सेवा को चुना है यह बड़े गर्व की बात है क्योंकि पूलिस और दूसरे विभागों के समाने करमचारियों की जुटी में काफी अंतर रहता है दूसरे करमचारी कलेंडर के हिसाब से चलते हैं लेकिन पूलिस का कोई कलेंडर नहीं होता कोई तोहार हो या राजपत्रित अवकाश पूलिस हमेशा डूटी पर दिखाई देती है क्योंकि चुनोती भरा कारिय है पूलिस सेवा में भरते के दोरान महिलाओं की संख्या पर बोलते हुए मुख्य मंत्री ने कहा कि पहले पूलिस बल में बेटियों की तीन परतिशत थी पिछले पांच साल में इनकी संख्या मातर 6 परतिशत की फिर उसके बाद 10 परतिशत की और अब हमारा लक्षे 15 परतिशत करने का है आज के दिख्षान समारों में भी बेटियों की संख्या 56 है जो की पूरी संख्या का 14 परतिशत बनता है उन्होंने आगे कहा कि पूलिस अधिकारी वकरमचारी के कंदों पर एक बड़ा दाइट्व है उनकी नोकरी केवल आजीवी का कमाने के लिए नहीं है बलकि उसमें समाज सेवा का भाव निहित है आज भ्रष्टाचार समाज के सामने एक बड़ी चुनोती है जो एक नासूर की तरह है उन्होंने कहा कि उमीद है कि पूलिस के जवान ना केवल इससे दूर रहेंगे बलकि समाज से भ्रष्टाचार को मिचाने के लिए काम करेंगे समाज मेरा है हर्याना मेरा है इसको आगे बढ़ाने के लिए काम करना है इस तरह की भाब ना रखेंगे पुलिस जवानों द्वारा ले गई शपत का जिगर करते हुए उन्होंने कहा कि इसमें बोले गए एक एक शपत को याद रखना है और इमानदारी वो निस्पक्षता का पालन करने का समकल्प बनाए रखना है उन्होंने कहा कि हम युवाओं को योगिता के अधार पर नोक्री देने के लिए प्रतिबद है इस दिशा में हमने पिछले लगबक 6 सालों में 70,000 से अधिक युवाओं को उनकी योगिता के अनुरूप सरकारी नोक्री दी है पुलिस में भी हमने पार दर्शी तरीके से भरती करने के लिए टी आर पी लागू किया है इसी का परणाम है कि आज सभी वर्गों और सभी शेत्रों से उच्च शिक्षा प्राप्त युवक युवतियां पुलिस में भरती हो रही है हर्याना पुलिस में खेल किस तर पर सुधारने के लिए रास्टे वो अंतरास्टे स्थर के खिलाडियों को भरती किया गया है बनाने को मंजूरी दी है उन्होंने कहा कि मदुबन में स्थित्पूलिस कॉम्प्लेक्स में भी फोरेंसिक साइंस प्रयोक्षाला का ट्रैक्या बार कोजिंग सिस्टम का शुभारम किया गया है ऐसे ही लेटेस दोबरे पाने के लिए बल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवार करेंग एंटर्प्राइब